अस्सलामुअलैकुम। मेरे पास samsung का मोबाइल है S7। इसका बैक कवर यानी कि back glass मैंने तब्दील करना है। आज मैं आपको इसका तरीक़ाकार बताता हूँ कि इसको किस तरह तब्दील करना है। इसका जो पहले वाला बैक कवर है इसको हार्ट रगन से थोड़ी सी हीट देकर नरम करने के बाद उतारा जाता है, लेकिन मैं बहुत कम कोशिश करता हूँ कि हार्ट रगन इस्तेमाल करूँ, क्योंकि बाज़ औक़ात कैमरा लेंस डैमेज होने का अंदेशा होता है या बॉडी जो उसकी होती है झुलस जाने का अंदेशा होता है। ये मैंने इसका बैक कवर जो पहले वाला था उतार लिया है, इसको थोड़ा सा साफ़ कर लेता हूँ। तो अब मैं आपको तरीका बताता हूँ कि इसकी जो गम है वो हमने किस तरह उतारनी है। करना इस तरह कि एक ट्यूज़र लेके ये जो गम है ना इसकी थोड़ी सी नुक्कड़ पकड़ के ट्यूज़र को मूव करते जाना है। तो इस तरह जो गम है वो सारी रोल बन के ट्यूज़र के साथ चिमटना शुरू हो जाएगी। और ये बड़ा ज़बरदस्त तरीका है। गम को CTC या किसी भी केमिकल से उतारने की कोशिश नहीं करनी, क्योंकि ये गम फैलना शुरू हो जाती है और बोर्ड के अंदर केमिकल जाने का अंदेशा होता है, जिसकी वजह से मोबाइल बाज़ औक़ात शॉर्ट हो जाता है। थोड़ा सा टाइम लगता है इस काम पे, लेकिन बहुत अच्छे तरीके से गम जो है वो इसकी उतर जाती है। ये जो छोटे छोटे गम के ज़र्रात हैं इनको भी उतारेंगे और बाद में हल्का सा CTC लेके कॉटन के साथ इसके जो किनारे हैं सारे साफ़ कर देंगे। पैनल लगाना हो या बैक कवर लगाना हो, सफाई करने के बाद इसके जो फ्रेम की नुकरें हैं उनको अच्छी तरह हमने चेक कर लेना। मसलन ये देखें, ये मोबाइल कहीं गिरा है तो गिरने की वजह से यहाँ से ये थोड़ा सा तिरछा हो गया है, तो इसको हम सबसे पहले क्लियर करेंगे। अगर इसको हमने क्लियर ना किया तो बैक कवर सही तरीके से नहीं बैठेगा। ये आप देख सकते हैं कि मैंने इसको थोड़ा सा साफ़ किया है, लेकिन मज़ीद थोड़ा सा इसको मैं क्लियर कर लेता हूँ।
मैं आपको दिखाता हूँ कि देखें ये कितना ज़बरदस्त बैलेंस हो गया है। तो अब जो इसका कवर है वो बहुत अच्छे तरीके से फिटिंग में आएगा। बैक कवर के पीछे इन्होंने डबल टेप बिल्कुल बारीक सी दी होती है। तो जब भी बैक कवर लगाना है उस डबल टेप को रिमूव कर देना है, ज़ाया कर देना है, क्योंकि उस डबल टेप से बैक कवर की फिटिंग अच्छी नहीं होती, पकड़ अच्छी नहीं होती। तो वो मैंने उतार दिया और अब इस पर किसी भी किस्म की डबल टेप नहीं है। अब जो मोबाइल पर हमने गम लगानी है, ये आप देख सकते हैं कि मैं किस तरह लगा रहा हूँ। बिल्कुल किनारे पर नहीं लगानी, किनारे से थोड़ी सी अंदर की तरफ करके गम लगानी है, क्योंकि इस तरह जब बैक ऊपर लगेगी और दबाव पड़ेगा तो साइड से गम नज़र नहीं आएगी। ये थोड़ी सी मैं गम लगा लूँ फिर मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें, इस जगह पे बिल्कुल किनारे पे आपने गम नहीं लगानी। यहाँ पर ना लगाने से क्या खूबसूरती होती है वो आपको मैं बाद में दिखाता हूँ। गम मैंने लगा दिया और कवर ये मैंने आर्जी ऊपर रखा है। तो देखें किसी भी किस्म की कोई गम बाहर नज़र नहीं आ रही। तो अब हमने क्या करना है कि तकरीबन 5 रिंग रबड़ वो लेने हैं और जिस तरह ये मैं लगा रहा हूँ इस तरह लगा देने हैं। 2 लंबाई के रुख पे और 3 चौड़ाई के रुख पे। तकरीबन आधा घंटा इन रिंग रबड़ को लगे रहने देना है। ये देखें कितनी ज़बरदस्त इसकी फ़िटिंग हो गई है, बिल्कुल कोई गम के ज़र्रात बाहर नहीं आए। उम्मीद है आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए मेरा चैनल Saad Mobiles Chiniot सब्सक्राइब करें। आपकी मोहब्बतों का शुक्रिया।